Hello everyone, welcome back on our channel Divyashree physics. तो आज के लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ का बहुत ही सिंपल सा और बहुत ही अच्छा सा टॉपिक, वो क्या मास डिफेक्ट और binding energy. और bindingenergy का कर्व भी पढ़ेंगे। जो bindingenergy का कर्व बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होता है, मतलब बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को समझ में ही नहीं आता कि वहाँ पे हो क्या रहा है। तो उसको हम बहुत ही ज़्यादा सिंपल वे में स्टडी करेंगे एंड I guarantee कि जहाँ ये वाला कर्व समझने के बाद कोई भी डाउट इसके अंदर नहीं रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं। अब देखो bindingenergy और मास डिफेक्ट। अब bindingenergy से पहले तो हमें यही पता होना चाहिए कि मास डिफेक्ट क्या होता है, ठीक है। तो देखो ये हमारे पास हो गया गोला, मतलब nucleus, ठीक है। तो ये हमने क्या लिया, यहाँ पे nucleus लिया। अब इस nucleus के अंदर क्या होता है, सभी को पता है क्या होता है, proton और neutron, proton और neutron होता है। अब देखो यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लिया ये हमने एक बीकर लिया है, ठीक है, सिंपल सा वो चाय का पतीला होता है ना, वही वाला बीकर लिया। इसके अंदर हमने वन के जी शुगर डाल दी, प्लस इसके अंदर हमने टू के जी वाटर डाल दिया। वाटर और वो भी केजी के अंदर बोल सकते हैं। एक्चुअल में क्या होता है, जो लिक्विड होता है उसको हम लीटर में मेजर करते हैं, बट हम किलोग्राम में भी कन्वर्ट कर सकते हैं लीटर को। और वन लीटर किसके इक्वल होता है, अप्रोक्स zero point eight eight kilogram, या फिर बोल दो zero point nine zero kilogram के इक्वल होता है। तो एक एक्स्ट्रा पॉइंट है जो ध्यान रख लेना। अब इसके अंदर हम, देखो हमने क्या किया, टू किलोग्राम वाटर डाला और वन किलोग्राम शुगर डाल दिया। तो ओवरऑल मास कितना हो गया इस बीकर के अंदर, नेट मास। मान लो बीकर खुद मास लेस है, मतलब उसका खुद का कोई भी मास नहीं है, तो उसके अंदर मास किसका है, मतलब वेट कितना है वाटर का और शुगर का, कितना मास हो गया, थ्री केजी। ये है रियलिटी, रियल के अंदर कितना मास है, थ्री केजी। बट जब हमने एक्सपेरिमेंट किया तो क्या देखा, जब हमने एक्सपेरिमेंट किया तो पता चला कि इसका मास तो टू पॉइंट सेवन के जी है, मतलब टू के जी वाटर और वन के जी शुगर, और फिर भी मास कितना है, टू पॉइंट सेवन के जी। मतलब कहीं पे तो घोटाला हो रहा है, यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है। तो वही गड़बड़ यहाँ पे हमें देखनी, कितने की गड़बड़ है। देखो रियल में तो होना चाहिए था थ्री के जी, लेकिन है कितना, टू पॉइंट सेवन के जी। तो घोटाला कितने का हुआ, ज़ीरो पॉइंट थ्री के जी का। जो यहाँ पे ये गड़बड़ हो रही है ज़ीरो पॉइंट थ्री के जी, इसी को हम क्या बोलते हैं, मास डिफेक्ट। मतलब डिफेक्ट का मतलब गड़बड़, कुछ ना कुछ सस्पिशियस है, दाल में काला टाइप, ठीक है। तो यहाँ पे 0.3 केजी क्या हो गया, मास डिफेक्ट हो गया। ये तो था हमारा सिंपल एग्जांपल। अभी हम physics में देखते हैं। ये तो proton का मास है, देखो प्रोटॉन्स है तो मास ऑफ proton कितना होगा, एक proton का मास होता है एमपी, ठीक है, मान लो, और एक neutron का मास एम एन। तो nucleus का मास कितना होना चाहिए रियल में, रियल के अंदर मास ऑफ nucleus होना चाहिए मास ऑफ proton. मान लो इस nucleus में सिर्फ एक proton और एक ही neutron है, तो यहाँ पे मास ऑफ proton और मास ऑफ neutron, ठीक है, एक्चुअल में। बट अगर हमने इसको एक्सपेरिमेंटली देखा तो एक्सपेरिमेंटली हमने ऑब्जर्व किया कि यहाँ पे mass of nucleus less than है किससे, mass of proton plus mass of neutron से, मतलब इस पूरे का मास कम है और इसके अंदर वाले मटेरियल का मास ज़्यादा है, तो मतलब यहाँ पे भी वही वाली गड़बड़, मास डिफेक्ट आ गया। तो यही होता है मास डिफेक्ट। मास डिफेक्ट क्या होता है, difference between masses of nucleons. Nucleons क्या होते हैं, जैसे स्कूल के अंदर होता है, स्कूल में बॉयज़ भी रहते हैं गर्ल्स भी रहती है, ठीक है। हम क्या बोलते हैं उनको, स्टूडेंट। स्टूडेंट का मतलब स्पेशली बॉयज़ नहीं होता है, ना ही स्टूडेंट का मतलब स्पेशली गर्ल्स होता है। स्टूडेंट का मतलब स्टूडेंट, गर्ल्स भी और बॉयज़ भी। इसी तरह स्कूल में रहने वाले बच्चे स्टूडेंट, nucleus में रहने वाले proton और neutron, उनका नाम हमने रख दिया न्यूक्लियॉन्स, ठीक है, है ना physics के अंदर बहुत अच्छा सा मैजिक। स्कूल में रहने वाले स्टूडेंट, nucleus में रहने वाले न्यूक्लियॉन्स, चाहे वो proton हो या फिर neutron, मतलब उनके एक अलग आइडेंटिटी मिल गई है कि ये न्यूक्लियॉन्स हैं, ठीक है। तो मास ऑफ न्यूक्लियॉन्स और मास ऑफ nucleus के डिफरेंस को हम क्या बोलते हैं, मास डिफेक्ट बोलते हैं। तो न्यूक्लियॉन्स का मास ज़्यादा है और nucleus का मास कम, और इन दोनों के डिफरेंस को हम बोलेंगे मास डिफेक्ट, ठीक है। अब हम इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देख लेते हैं, कर दे रहा तो ये लो, यहाँ पे देखो, मान लो हमने कोई भी एक nuclei लिया, कोई भी एलिमेंट लिया एक्स, और ये क्या हो गया इसका एटॉमिक नंबर, ये हो गया इसका एटॉमिक मास, ठीक है। जेड क्या होता है, नंबर ऑफ proton, जितना जेड होगा उतने उसमें proton होंगे और जितने proton होंगे उतने उसमें नंबर ऑफ electron होंगे। ये नंबर इक्वल तब होगा जब atom है वो न्यूट्रल हो, ठीक है। उसके बाद ए क्या होता है, ए होता है proton प्लस neutron. ए का मतलब इसमें proton भी है और neutron भी है। अब हमें पता है proton तो किसके इक्वल होते हैं, जेड के इक्वल, तो इसका मतलब ए किसके इक्वल हो गया, जेड प्लस एन। तो नंबर ऑफ neutron किसके इक्वल हो गए, ए माइनस Z. Number of neutron किसके इक्वल हो गए? ए माइनस जेड। ध्यान रखना। अब देखो यहाँ पे हम बोलेंगे कि मास डिफेक्ट, मास डिफेक्ट को हम दिखाएंगे डेल्टा एम से। तो मास डिफेक्ट किसके इक्वल होगा? Mass of proton plus mass of neutron minus में मास ऑफ nucleus. बस ये तो proton तो एक ही हुआ ना, टोटल proton कितने? टोटल proton है उसका एटॉमिक नंबर Z लिख दो आगे। टोटल neutron कितने हैं? neutron है ए माइनस जेड, ये भी लिख दो आगे, और माइनस में nucleus, माइनस में nucleus का मास, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास मास डिफेक्ट। अब आता है द ग्रेट साइंटिस्ट आइंस्टीन। आइंस्टीन ने क्या कहा था? देखो आइंस्टीन बहुत ही ग्रेट साइंटिस्ट था, उसने कहा कि E is equal to delta M C square, या फिर सिंपली लगा लो E is equal to M C square. मतलब मास को एनर्जी में कन्वर्ट किया जा सकता है, या फिर ये बोल दो कि मास भी क्या होता है, एनर्जी की एक फॉर्म होता है, ठीक है, एक जनरल उसका स्पेशल केस होता है, एनर्जी का स्पेशल केस है मास। वो कैसे? मतलब अगर मैं ये कहूँ कि मैं एक एनर्जी हूँ, कैसे प्रूव करोगे? मैं तो मास हूँ, एनर्जी कहाँ से हो गई? तो आइंस्टीन ने कहा कि अगर मैं एक मास हूँ और अगर मैं लाइट की स्पीड से ट्रैवल करने लग जाऊँ तो मैं किस में कन्वर्ट हो जाऊंगा? एनर्जी के अंदर। मतलब हम वेव बन जाएंगे, है ना, बहुत इंटरेस्टिंग। मतलब हम वेव बन जाएंगे किसके अकॉर्डिंग? आइंस्टीन के अकॉर्डिंग। कब? जब हम सी स्पीड से, स्पीड ऑफ लाइट से अगर भागने लग जाएं तो उस केस में हम भी एक वेव हैं। जैसे सनलाइट होती, इंफ्रारेड होती, यूवी रेज होती है, सिमिलरली, ठीक है, हम भी एक वेव हैं। समझ में आया? ये आइंस्टीन ने कहा था। यहाँ पे डेल्टा एम क्या होता है? मास डिफेक्ट हमारे इसके अकॉर्डिंग। तो अभी यहाँ पे ये जो एनर्जी है इसको हमें एक्सप्लेन करना है, क्लियर? तो सबसे पहले मास डिफेक्ट को थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर लेते हैं, बिल्कुल थोड़ा सा ही है। देखो कोई भी एक एलिमेंट होता है, ये एक एलिमेंट है, इसका टोटल मास किसके इक्वल होता है? कोई भी एलिमेंट का मतलब भाई उसके अंदर nucleus है और उसके चारों तरफ क्या मूव कर रहे हैं? छुटकू छुटकू इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं। अगर तो हम बोले कि atom के अंदर क्या है, तो दो चीजें, एक nucleus और एक, एक electron है, nucleus और electron. तो मतलब mass of atom, mass of atom, mass of atom किसके इक्वल होगा? Mass of nucleus plus mass of electrons. Electrons कितने? Z, तो यहाँ पे Z into mass of electron. ये किसके इक्वल होता है? पूरे के पूरे atom के मास के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया? मास ऑफ atom, ठीक है। अब इसे मास ऑफ atom को हमें इस इक्वेशन के अंदर इंट्रोड्यूस करवाना है, सिर्फ तीन चार स्टेप है, ज़्यादा नहीं होंगे। तो देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, mass of proton plus mass of neutron minus mass of nucleus. इसके अंदर हम मास ऑफ electron को ऐड कर देंगे और मास ऑफ electron को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। बिल्कुल सिंपल। मास ऑफ electron को हमने ऐड किया और मास ऑफ electron को हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया। कोई इक्वेशन में कोई चेंज नहीं किया हमने, सिर्फ एडिशन और सब्ट्रैक्शन किया है। तो इस केस में देखो Z यहाँ से ये वाली टर्म एक तो और एक मास ऑफ electron वाली टर्म हमने क्या कर दी, अलग कर दी, ठीक है। और plus A minus Z M N minus mass of nucleus, ठीक है। और प्लस वाली टर्म ऑलरेडी लिख चुके हैं, एक ये आ गया। सारी की सारी इक्वेशन को हमने रीअरेंज कर लिया। अब ये जो दो टर्म है इनके अंदर से तो नेगेटिव कॉमन निकल रहा है, निकल गया। जो ये वाली टर्म है ये और ये, इसमें से नेगेटिव कॉमन निकाल के इक्वेशन लिख दो। क्लियर, समझ आई? ये चीज क्या होती है, ये देखो यहाँ पे ये वाली टर्म क्या है, mass of nucleus plus mass of electrons, और ये तो क्या होता है, मास ऑफ atom. चेंज कर दो, Z mass of proton plus mass of electron plus A minus Z mass of this term mass of whole atom. समझ आई? तो ये है। अब देखो अगर तो हम बात करते हैं proton हाइड्रोजन की, सॉरी हाइड्रोजन की। हाइड्रोजन में क्या होता है, एक proton होता है और एक electron होता है, एक proton और एक electron. तो एक proton और एक electron, ये तो मतलब हाइड्रोजन बन गया, मैजिक हाइड्रोजन बन गया ना। तो लिख दो ये क्या बन गया, इसको मास ऑफ हाइड्रोजन रिप्लेस कर सकते हैं, नहीं रिप्लेस करनी मत करो, कोई मार्क्स नहीं कटेगा। अगर करना चाहते हो तो कर दो। proton प्लस electron मतलब मास ऑफ हाइड्रोजन के इक्वल होता है, तो इसलिए हमने इसको रिप्लेस कर दिया A minus Z M N minus M Z X A. ये क्या है, डेल एम। अब हमें पता है कि जो एनर्जी है आइंस्टीन के अकॉर्डिंग binding energy किसके इक्वल होती है, डेल्टा एम सी स्क्वायर। ये क्यों आ, अब कहाँ से आया, देखो हमने कहा था कि जो न्यूक्लियॉन्स हैं, ठीक है, जो न्यूक्लियॉन्स हैं उनका मास ज़्यादा होता और nucleus का कम होता, मतलब कुछ मास का डिफेक्ट आ गया है, तो वो जो मास का डिफेक्ट आया है वो कहाँ पे गया? तो यहाँ पे आइंस्टीन के अकॉर्डिंग वो मास कहाँ पे यूज हो गया, कन्वर्ट हो गया, एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। एनर्जी कौन सी? bindingenergy, मतलब nucleus के अंदर देखो, nucleus के अंदर जो ये proton और neutron है, इनको बाइंड रखने के लिए, इनके अंदर बॉन्डिंग बना के रखने के लिए हमें एक एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ी, और वही एनर्जी उसको हम क्या बोलते हैं? bindingenergy बोलते हैं। क्या बोलते हैं? bindingenergy. मतलब जो मास का डिफरेंस आता है ना, चीनी वाले एग्जांपल से समझते हैं कि वहाँ पे वेट होना चाहिए था थ्री के जी, लेकिन मिला कितना? टू पॉइंट सेवन के जी, मतलब वो जीरो पॉइंट थ्री के जी कहाँ पे गया? भाप बन के उड़ गया, ठीक है। और भाप बनने के बाद वो सारी चीज़ें मिक्स तभी तो हुई जब वो पानी, थोड़ा बहुत पानी और चीनी जो भी था वो भाप बन के उड़ा। क्लियर? तो सिमिलरली यहाँ पे जो ये थोड़ा सा मास का डिफेक्ट आया ना, वो कहाँ पे कौन सी भाप बन गई उसकी, वो यूज हो गया एनर्जी में, ठीक है। मतलब ये proton और neutron, यहाँ पे न्यूक्लियॉन्स की बाइंड अप करने के लिए भी एनर्जी की ज़रूरत है। तो इसने कहा थोड़ा सा मास हम देते हैं, थोड़ा सा मास हम देते हैं, और थोड़ा थोड़ा मास इन्होंने दे के शेयरिंग कर ली, मतलब बॉन्ड बना लिए, ठीक है। और वो जो थोड़ा सा मास का डिफेक्ट हमें दिख रहा था ना गड़बड़, वो गड़बड़ यहाँ पे हुई है, मतलब न्यूक्लियॉन्स को बाइंड रखने के लिए ताकि nucleus स्टेबल रहे, तो उनकी स्टेबिलिटी में ये कंट्रीब्यूशन था। तो समझ आया bindingenergy क्या होती है? It is defined as the energy with which nucleons are bound in the nucleus. Nucleons जो होते हैं वो nucleus के अंदर बाउंड होते हैं, मतलब बंधे हुए होते हैं बिल्कुल अच्छी वाली बॉन्डिंग के साथ। अब ये जो डेफिनेशन होती है ना, इसको हम थोड़ा सा बाद में पढ़ेंगे, पहले इसको लिख लेते हैं। तो bindingenergy किसके इक्वल आ गई, इस पूरी टर्म को एज इट इज लिख लो, Z M H plus A minus Z M N minus M Z X A, और इसको सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो, और ये आ गई हमारे पास bindingenergy, ठीक है। अब bindingenergy को देखो, हम थोड़ा सा डिटेल में समझते ताकि इसका ग्राफ हमें समझ में आ जाए। अभी तक हमने कहा कि बॉन्ड बनाने के लिए, न्यूक्लियॉन्स के बीच में बॉन्डिंग बनाने के लिए इसने थोड़ा सा मास अपना दिया, ठीक है, और इसने भी थोड़ा सा मास अपना दिया, ठीक है, और उन दोनों मास से यहाँ पे कुछ एनर्जी बना ली इन्होंने और बॉन्ड बन गया। क्लियर बना? मान लेते हैं कि इनको बॉन्ड बनाने में एनर्जी यूज हुई एक्स जूल, हमें नहीं पता एक्स कितना, बट एक्स जूल। तो इस बॉन्ड को तोड़ने में भी कितनी एनर्जी लगेगी, एक्स जूल। समझ आया? मतलब जो चीज बनाने में, अब देखो अगर हम बोल रहे हैं कि एक कॉपी को, इस कॉपी को बनाने में 150 पेजेस लगे, तो अगर मैं इस कॉपी को फाड़ दूंगी तो कितने पेजेस निकलेंगे, 150 निकलेंगे। सिमिलरली एक बॉन्ड को बनाने में अगर एक्स जूल एनर्जी यूज हुई तो बॉन्ड को ब्रेक करने में भी कितनी एनर्जी चाहिए, एक्स जूल एनर्जी चाहिए। समझ आया? तो binding energy क्या होती है, it is measured by work required to be done to separate the nucleons. Separate the nucleons मतलब बॉन्डिंग को ब्रेक करने के लिए जो वर्क डन किया जाता है, वर्क डन मतलब जो हमें एनर्जी देनी पड़ती है, उसी को हम क्या बोलते हैं, binding energy बोलते हैं। तो दोनों डेफिनेशन है, कंफ्यूज मत होना, बना के रखना और तोड़ना इक्वल बात है, ठीक है। तो ये था binding energy. अब हम इसका कर्व पढ़ेंगे बहुत अच्छे से। तो यहाँ पे ये है binding energy curve, ठीक है। तो यहाँ पे जो binding energy है वो पर न्यूक्लियॉन की दी हुई है, मतलब चाहे कितने सारे भी न्यूक्लियॉन्स हो, अब हमें ये देखना है कि एक न्यूक्लियॉन के हिस्से में कितनी एनर्जी आई है, वही एनर्जी हम इस वाई एक्सिस के ऊपर लेंगे। और यहाँ पे ये है मास नंबर ए जो इंक्रीज होता गया इस तरफ, एनर्जी इंक्रीज हो रही है ऊपर की तरफ, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से समझना, बहुत इजी है, कोई भी डाउट नहीं रहेगा लास्ट तक। तो देखो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। ये क्या है, हाइड्रोजन के आइसोटोप। तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन के आइसोटोप हैं H two H three, deuterium और ट्रिटियम, उनकी binding energy पर न्यूक्लियॉन बहुत स्मॉल है। तो सबसे फर्स्ट पॉइंट, ठीक है, two H H three have very small binding energy per nucleons. मतलब जो बाइंड करने के लिए जो ये वाली एनर्जी है बिल्कुल थोड़ी सी, ऐसे देखो थोड़ा से झटके में ही अलग, ठीक है। तो binding energy क्या बहुत स्मॉल है, अगर बहुत ज़्यादा स्मॉल है तो उनको तोड़ना इजी होगा, तोड़ना इजी मतलब वो तो अनस्टेबल हो गए। तो हम बोलेंगे कि इनकी binding energy स्मॉल है, so these are unstable, these are अनस्टेबल मतलब ये स्टेबल नहीं है। इनको स्टेबल होने के लिए क्या करना पड़ेगा, दूसरे nuclei के साथ कॉम्बिनेशन करना पड़ेगा और न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रोसेस होगी यहाँ से, ठीक है। अनस्टेबल है, स्टेबिलिटी के लिए ये क्या करेंगे, न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रोसेस करेंगे, जो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे। न्यूक्लियर फ्यूजन क्या होता है, बहुत अच्छा और इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बड़ा हो जाएगा वरना टॉपिक न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है। सेकंड पॉइंट, यहाँ तक हमने देखा कि इनकी binding energy पर न्यूक्लियन बहुत स्मॉल है, इसकी वजह से ये अनस्टेबल। उसके बाद आते हैं हम हीलियम, कार्बन और ऑक्सीजन के ऊपर। देखो हीलियम, कार्बन और ऑक्सीजन, ये more stable, most stable nuclei, most stable nuclei. Most का मतलब क्या है, ये मोस्ट मतलब बस स्टेबल nuclei, ठीक है, कंपैरेबल टू या in comparison to its neighbour, इसके पड़ोसियों से, इसके पड़ोसियों से ये ज़्यादा स्टेबल है। ओवरऑल सबसे ज़्यादा नहीं है, सिर्फ इसके नेबर से ज़्यादा स्टेबल है। अब देखो क्यों स्टेबल है, जो यहाँ पे ये पीक पे है ना, ये ज़्यादा स्टेबल है, हीलियम लिथियम से ज़्यादा स्टेबल है, कार्बन नाइट्रोजन से ज़्यादा स्टेबल, ऑक्सीजन ऑक्सीजन के इस आइसोटोप से ज़्यादा स्टेबल है। क्यों? देखो यहाँ पर हम बोलेंगे कि अगर number of proton, number of proton equal है नंबर ऑफ neutron से, नंबर ऑफ proton और नंबर ऑफ neutron दोनों इक्वल हैं, तो वो nuclei सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं, मतलब बहुत अच्छे से स्टेबल होते हैं। बट अब कहो कि ये तो इनके अंदर भी है, छः, लिथियम के अंदर क्या होता है, लिथियम मतलब थ्री सिक्स, proton कितने हैं यहाँ पे, एटॉमिक नंबर थ्री, neutron कितने हैं, छः माइनस थ्री थ्री, तो ये तो इसके अंदर भी है। फिर हीलियम क्यों स्टेबल है ज़्यादा, लिथियम होना चाहिए ना, क्यों स्टेबल नहीं है? तो यहाँ पे ना पेयरिंग होती है, मतलब अगर इवन नंबर ऑफ proton और इवन नंबर ऑफ neutron है, तो इनके आगे एक वर्ड और लगा दो कि इवन नंबर ऑफ proton और इवन नंबर ऑफ neutron हो तो वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं in comparison to the odd number of proton and odd number of neutron से। समझ आया?
ठीक है, दोबारा से देखो, अगर हमारे पास proton और neutron का नंबर इक्वल है और नंबर भी कैसे है, इवन है, टू फोर सिक्स एट टेन इस तरह से इवन नंबर है, तो वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं ऐसे nuclei के कंपैरिजन में जिसके अंदर नंबर ऑफ proton और नंबर ऑफ neutron ओड होते हैं। ठीक है, तो इनका स्टेबल होने का रीजन ये है। क्लियर? नेक्स्ट देखो, थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट है, अब यहाँ से हम बोल सकते हैं कि यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये कर्व एक बहुत ही स्टेबल वाला कर्व है। जब एटॉमिक मास 32 120 तक, ठीक है, 120 या 140 तक लगा सकते हो, यहाँ पे ये क्या आ जाता है, स्टेबल nuclei हैं सारे के सारे। स्टेबल nuclei क्यों? क्योंकि इनकी binding energy पर न्यूक्लियॉन, पर न्यूक्लियॉन्स बहुत हाई है। bindingenergy पर न्यूक्लियॉन क्या है, बहुत हाई है। ठीक है, इसका कोई ज़्यादा सा बड़ा रीजन नहीं है, सिर्फ यही लिखोगे इनकी bindingenergy बहुत हाई है। उसके बाद फोर्थ पॉइंट, इसके बाद वाले जहाँ पे एटॉमिक मास की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर होगी। जब एटॉमिक मास की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर होगी, 120 से लगा लो, कितने से लगा लो, जब हम इस कर्व से उस साइड जाते तो क्राउड इफेक्ट आता है। There comes crowd effect. Crowd effect का मतलब क्या होता है? क्राउड इफेक्ट का मतलब भीड़ इकट्ठी हो जाना। अब देखो nucleus तो बेचारा छोटा सा होता है, बिल्कुल छोटा सा, ठीक है। nucleus का साइज हम बोलते हैं ten raise to the power minus fifteen metre इसकी रेडियस है। और अगर तो हम बात कर रहे हैं इसके एरिया की, तो nucleus का एरिया मेजर करते हैं हम बैरन में। एक और बोनस क्वेश्चन मिल गया, बैरन क्या होता है, एरिया ऑफ nucleus, जिसकी वैल्यू होती है approx ten raise to the power minus eight metre square. ठीक है, तो अब nucleus का साइज तो बहुत स्मॉल और इसमें अब बहुत और ज़्यादा न्यूक्लियॉन्स आ रहे, proton आ रहे, neutron, संख्या बढ़ती जा रही है। यहाँ पे न्यूक्लियॉन्स कितने थे, चार, यहाँ पे बारह, सोलह, छप्पन, नाइन्टी टू, वन फोर्टी वन और यहाँ पे टू थर्टी फाइव, मतलब बहुत बढ़ गए हैं। अब उनको सांस लेने की भी जगह नहीं, बिल्कुल ऐसे ऐसे करके एडजस्ट हो रहे हैं। तो अब क्या होगा, जब बंदा ऐसे ऐसे करके एडजस्ट होता है ना, उसको घुटन होने लग जाती है, वो फ्री होना चाहता है, तो मतलब वो भाग जाएगा वहाँ से। सिमिलरली जब हम इस कर्व के अंदर नीचे की तरफ जाते हैं, मतलब आगे की तरफ जाएँगे राइट के अंदर, तो क्राउड इफेक्ट आ जाता। क्राउड इफेक्ट होने की वजह से तो वहाँ पे binding energy तो है, लेकिन bindingenergy पर न्यूक्लियॉन्स बहुत कम है। क्या है? बहुत ज़्यादा कम। इनके कंपैरिजन में binding energy क्या हो गई? बहुत ज़्यादा कम हो गई, इसलिए ये nuclei हो गए स्टेबल। तो इनके अनस्टेबल, सॉरी अनस्टेबल हो गए। तो इनके अनस्टेबल होने का रीज़न क्या है? क्राउड इफेक्ट। ठीक है, तो अभी तक हम बात कर रहे हैं स्टेबिलिटी, अनस्टेबिलिटी। ये स्टेबिलिटी क्या होती है और कैसे एक्सप्लेन करेंगे? bindingenergy पर न्यूक्लियॉन से। ठीक है, तो अभी हम इसको थोड़ा सा बहुत अच्छे से देखते हैं और ये भी देखेंगे कि इस कर्व की इम्पोर्टेंस क्या है। उस टाइम तक न्यूक्लियर फ्यूजन क्या होता है नहीं पता था, न्यूक्लियर फ्यूजन क्या होता है नहीं पता था, atom, एटॉमिक, atom बम क्या होते हैं बिल्कुल भी नहीं पता था, हाइड्रोजन बम वो उसका तो नामो निशान नहीं था। ठीक है, तो इस कर्व की हेल्प से बाद में atom बम, बाद में हाइड्रोजन बम जो अभी आगे वा-, आने वाले टाइम में बनेगा। ठीक है, तो इसकी इंपॉर्टेंस देखते हैं। तो देखो इम्पोर्टेंस यहाँ पे हम बोलते हैं कि स्टार्टिंग में, इसके बाद वाली वीडियो, अब ये जो पोर्शन है स्किप मत करना, कंफ्यूजन हो जाएगी वरना। तो देखो शुरू में तो हम बोलते हैं कि जो टोटल binding energy है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी स्टेबिलिटी के। जितनी ज़्यादा binding energy होगी nuclei के पास उतनी ज़्यादा स्टेबल होगी वो। जो nuclei होगा उसके पास जितनी ज़्यादा binding energy वो उतना ज़्यादा स्टेबल है, जितनी कम binding energy उतना कम स्टेबल है। अगर तो हम ऐसा सोचते तो हम बिल्कुल गलत है। ठीक है, हम बिल्कुल गलत है, हंड्रेड परसेंट गलत है। कैसे गलत है प्रूव करते हैं। देखो हमने रिएक्शन ली ये वाले यूरेनियम, बेरियम, क्रिप्टॉन, यहाँ से हम ये तीन nuclei उठा लेते हैं। ठीक है, बाकी मेन तो तीन ही है यहाँ पे, मतलब ये जो यूरेनियम है ये अनस्टेबल है, हमें पता है, और ये किसमें, अ, डिकम्पोज हो जाएगा, बेरियम और क्रिप्टॉन में जो स्टेबल हैं। ठीक है, अब अगर हम इस कॉन्सेप्ट को मान लें कि किसी nuclei के पास जितनी ज़्यादा binding energy उतना ज़्यादा स्टेबल, तो देखते हैं क्या ये अनस्टेबल है। देखो जो यूरेनियम है, यूरेनियम की टोटल binding energy कितनी होगी, टोटल binding energy एक, ये क्या है, binding energy पर न्यूक्लियॉन। एक न्यूक्लियॉन की binding energy कितनी है, एक न्यूक्लियॉन की binding energy कितनी है, seven point five nine mega electron volt. थोड़ी कैलकुलेशन है, हम पेज उठा लेते हैं। अब इसमें टोटल न्यूक्लियॉन्स कितने हैं, टू थर्टी फाइव।
एक न्यूक्लियॉन की binding energy है 7.59 और 235 न्यूक्लियॉन की binding energy कितनी होगी, 235 मल्टीप्लाई बाई दिस एनर्जी। और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा 1782.9 मेगा electron वोल्ट। समझ आया? मतलब यूरेनियम 235 के पास इतनी एनर्जी है, टोटल एनर्जी, न्यूक्लियॉन्स की नहीं, टोटल एनर्जी उसके पास इतनी ज़्यादा हाई है, ठीक है। और वो किसमें डिकम्पोज हुआ है, बेरियम और क्रिप्टॉन में। हम इनकी भी टोटल एनर्जी निकाल लेते हैं। बेरियम की देखो, बेरियम 144, तो टोटल एनर्जी nuclei कितने 144, एक nuclei के हिस्से में कितनी आ रही है 8.3। जब हम टोटल करेंगे तो 1170.3 आ गया, ठीक है, क्लियर। और इसी तरह जब हम क्रिप्टॉन की बात कर रहे हैं, क्रिप्टॉन के कितनी है टोटल न्यूक्लियॉन 92 और एक की binding energy है 8.5, तो यहाँ पे टोटल आ गई 782 मेगा electron वोल्ट, ठीक है, ये दोनों की दोनों आ गई, ठीक है। अब देखो हमने क्या कहा, जितनी ज़्यादा binding energy उतनी ज़्यादा स्टेबल। तो इसकी binding energy कितनी है 782, इसकी 1170 और इसकी ओनली 780। तो अगर हम बोले कि हमारी ये वाले स्टेटमेंट करेक्ट है, उसके अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन है, बताओ कौन होगा, यूरेनियम होगा। क्यों? क्योंकि इसकी binding energy बहुत ज़्यादा है, कितनी 782 है, ये देखो कितनी ज़्यादा है इनसे। तो इस हमारे अकॉर्डिंग अगर हम ये कॉन्सेप्ट मान के चलते तो सबसे ज़्यादा स्टेबल न्यूक्लियर यूरेनियम है। बट जब हम एक्सपेरिमेंटली देखते हैं अरे ये तो गलत हो गया, ये तो है ही नहीं, तो मतलब हम कॉन्सेप्ट गलत मान रहे हैं, ठीक है। ये वाला जो कॉन्सेप्ट है टोटली रॉन्ग कॉन्सेप्ट है कि जो total binding energy directly proportional to stability, ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है, देखो अब इसको इम्प्रूव कर देते, ये जो कॉन्सेप्ट है मॉडिफाई हो गया, मॉडिफाई होके क्या बन गया कि binding energy, total binding energy per nucleon directly proportional to stability.
जितनी bindingenergy एक न्यूक्लियॉन के हिस्से में आ रही, अगर एक न्यूक्लियॉन के हिस्से में आने वाली bindingenergy ज़्यादा है तो स्टेबिलिटी ज़्यादा है। देखो इसको समझने के लिए ना हम एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं। अगर अभी भी क्लियर नहीं हुआ है तो क्लियर हो गया तो वीडियो को स्किप करके आगे देख लो 10-15 सेकेंड। मान लो हमारे पास हंड्रेड रुपीज़ हैं और एक साइड मान लो हमारे पास टू हंड्रेड रुपीज़ हैं, ठीक है। अब डिस्ट्रीब्यूट करना हमें टेन स्टूडेंट्स के अंदर, टेन स्टूडेंट्स में ओनली टेन स्टूडेंट्स है, क्लियर। अब यहाँ पे टेन स्टूडेंट्स में जब हम इस bindingenergy को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो हमारे पास आ गई, सभी के पास टेन टेन रुपीज आ गए, क्लियर। अब bindingenergy बढ़ गई, bindingenergy बढ़ी, समझा, bindingenergy बढ़ी, बट स्टूडेंट भी तो बढ़ेंगे ना। स्टूडेंट मान लो कितने हो गए, अब यहाँ पे हो गए फिफ्टी स्टूडेंट में। देखो bindingenergy ज़्यादा तो स्टूडेंट भी बढ़ गए, मतलब बांटने वाले जिसके अंदर हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है वो जो डिस्ट्रीब्यूशन रेशियो वो भी बढ़ गया। कितना आ गया अब सभी के अंदर चार चार रुपए। तो देखो फिर हम बोलेंगे ये कैसे हो सकता है, यहाँ पे तो हंड्रेड डिस्ट्रीब्यूट करने थे, यहाँ पे तो टू हंड्रेड थे, तो यहाँ पे ज़्यादा आने चाहिए थे ना, ये तो ज़्यादा स्टेबल हुआ, बट नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा है। जैसे अगर एक घर में सिंगल फैमिली है, पेरेंट्स रहते हैं, बच्चे रहते हैं, एक दो बच, एक बच्चा हो या दो बच्चे हों बस, वहाँ पे कम सैलरी में भी काम चल जाता। बट अगर उसी फैमिली में तीन चार स्टूडेंट्स हो, पढ़ने वाले बच्चे हों और दादा दादी भी हो गए या फिर और कोई आ जाता है जैसे बुआ वगैरह आ गए, ऐसे आना जाना भी बहुत ज़्यादा होता है, तो क्या वहाँ पे कम सैलरी में काम चल जाएगा? नहीं चलेगा। उससे अगर थोड़ी सी ज़्यादा भी होगी तो भी काम नहीं चलेगा, क्योंकि वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ रहा है। तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ रहा है, जो यूरेनियम है यहाँ पे जो एनर्जी है वो दो सौ पैंतीस, टू थर्टी फाइव पर्सन्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करनी है, ठीक है। तो यहाँ से समझ लेना, हमारे पास मायने रखती हमें ये बताने के लिए कहाँ पे बेटर कंडीशन है। हमें देखना पड़ेगा एक के हिस्से में कितने आए, यहाँ पे एक के हिस्से में आए चार और यहाँ पे एक के हिस्से में आए चार, तो कौन ज़्यादा स्टेबल है? दस वाला स्टेबल है। हमारे लिए ये रुपए मायने नहीं रखते हैं क्योंकि वो तो पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। तो हमारे लिए देखने के लिए कि कौन ज़्यादा स्टेबल है, कौन ज़्यादा अमीर है, यहाँ पे देखो कितना आया एक के हिस्से में, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेबिलिटी कैसे डिफाइन करते हैं, total binding energy per nucleon directly proportional to stability, ठीक है। अब देखो यहाँ से इसके इंपॉर्टेंस देखते हैं हम।
इसकी जो इम्पोर्टेंस है, एक तो हमने बात की थी अभी फ्यूजन की, वो हमने स्टडी कर लिया कि जब हम यहाँ से लाइटर nuclei जो बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हैं, जिनकी bindingenergy बहुत कम है, वो क्या करेंगे, फ्यूजन की प्रोसेस करेंगे। जैसे न्यूक्लियर फ्यूजन में क्या होता है, हाइड्रोजन के आइसोटोप मिलकर हीलियम बनाते, तो bindingenergy यहाँ से सीधा यहाँ बढ़ गई ना, तो मतलब न्यूक्लियर फ्यूजन में तो क्या होगा, bindingenergy बढ़ गई, तो वो स्टेबिलिटी होगी। न्यूक्लियर फिजन के अंदर और देखो, न्यूक्लियर फिजन में जब हम यूरेनियम से किसकी तरफ आते हैं, बेरियम और क्रिप्टॉन की तरफ आते हैं, तो bindingenergy पर न्यूक्लियॉन बढ़ रही है। bindingenergy पर न्यूक्लियॉन बढ़ गई तो मतलब स्टेबिलिटी भी बढ़ गई, ठीक है। स्टेबिलिटी तो समझ में आ गया, स्टेबिलिटी तो अभी तक भी हमने स्टडी कर लिया, बट जो ये एनर्जी रिलीज का कॉन्सेप्ट है वो क्या होता है, देखो हमने कहा कि यूरेनियम 235 डिकम्पोज होगा बेरियम 141 प्लस क्रिप्टॉन 92 के अंदर डिकम्पोज होगा, ठीक है। फिर हमने यहाँ पे कहा बेरियम की टोटल एनर्जी 1170 और क्रिप्टॉन की 782, मतलब दोनों का एडिशन कितना हो गया 952.3 मेगा electron वोल्ट, और अकेले यूरेनियम की है seven seventeen eighty two point nine mega electron volt, ठीक है। तो देखो जो यूरेनियम था वो अनस्टेबल था, वो डिकम्पोज हुआ बेरियम और क्रिप्टॉन में। अब देखो पहले एनर्जी कितनी थी 782, फिर एनर्जी कितनी हो गई 9, यहाँ पे 1952, 1952 आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब जब यहाँ पे एनर्जी बढ़ रही है, क्या बढ़ रही है, टोटल bindingenergy इंक्रीज हो रही है, हम क्या बोलेंगे, if total binding energy increases in a nuclear reaction, nuclear reaction, total binding energy increases in a nuclear reaction, then it releases energy, it releases energy, मतलब यहाँ से यहाँ तक जाने में एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी। समझ आ रहा है? जब हम इस nuclei से इस nuclei में जाते तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी। जब भी हम low binding energy to high binding energy की तरफ जा रहे हैं, तो मतलब देखो यहाँ पे तो एक न्यूक्लियॉन्स को ध्यान से समझना है, यहाँ पे एक जो ये न्यूक्लियॉन है ना, nucleus है, इसको बनाने में एनर्जी यूज हो रही है 782, सेवन एटी टू। ध्यान देना, अगर हम चाहते कि यूरेनियम बन जाए तो इसके लिए हमें कितनी कॉस्ट देनी पड़ेगी? Seven eighty two point nine, ठीक है। अगर हम चाहते बेरियम और क्रिप्टॉन का कॉम्बिनेशन बने तो हमें कितनी कॉस्ट देनी पड़ेगी? सेवन एटी टू से काम नहीं चलेगा, थोड़ी और कॉस्ट दो, कितनी? Nine fifty two point three. देखो कॉस्ट बढ़ रही है ना, मतलब इनको बाइंड अप करने के लिए और ज़्यादा एनर्जी लग रही है। binding energy क्या होती है? जो न्यूक्लियॉन्स को बाइंड करके रखती है। यहाँ पे तो न्यूक्लियॉन्स को बाइंड करने में सिर्फ इतनी सी एनर्जी लग रही है, लेकिन जब हम इन दोनों के मिक्सचर की बात करते हैं, कॉम्बिनेशन की बात करते हैं, तो यहाँ पे इनको बाइंड अप के लिए इतनी हाई एनर्जी मिल रही है। तो मतलब यहाँ पे एनर्जी क्या होगी? रिलीज, इसको और ज़्यादा एनर्जी रिलीज करनी पड़ेगी। तो जब भी कोई भी न्यूक्लियर रिएक्शन होती है और वहाँ पे binding energy इंक्रीज हो रही होती है, that means वहाँ पे बाइंडिंग एनर्जी, जो वहाँ पे एनर्जी है वो रिलीज हो रही है स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए, ठीक है। मतलब ये वाले nuclei अब क्या हो गए? ज़्यादा स्टेबल। तो ये था हमारा binding energy पर न्यूक्लियॉन का कर्व। अगर इसमें कोई डाउट है तो you can comment in the comment section.